हेलो एवरीवन, तो JSSC Lab Assistant का पेपर हम लोग यहाँ डिस्कस कर रहे हैं। तीसरा पेपर मैं आपके लिए लेके आ गया हूँ। इसमें थोड़ा सा हम लोग और डिटेल्स में जाने की कोशिश करेंगे पिछले वीडियोस में आपने जो फीडबैक दिया था उसके अनुसार। और ये जो पेपर है ये एक अगस्त का पेपर है, ठीक है। एक अगस्त 2023 को ये पेपर कंडक्ट करवाया गया था। जेएसएससी पेपर थ्री जो आपका सीजीएल में होने वाला है उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा ये डिस्कशन। इससे जो आयोग का माइंडसेट है, जो क्वेश्चन सेट करने वाले लोगों का माइंडसेट है, वो आपको पता चलेगा। लेकिन JSSC CGL paper three का अगर आप अच्छा प्रिपरेशन करना चाहते हैं, दस प्रैक्टिस टेस्ट अवेलेबल है Exam Cluster ऐप में। इसका जो लिंक है वो आपको पिन कमेंट में मिल रहा होगा, यानी पहले कमेंट में मिल रहा होगा। यदि वहाँ से आप नहीं भी एक्सेस कर पाते हैं तो गूगल प्ले स्टोर में जाके आपको सर्च करना है Exam Cluster. ये जो लोगो दिख रहा है ऐसा ही आपको ऐप मिलेगा, वहाँ से जाके आप ले सकते हैं। प्राइस केवल नाइन्टी नाइन रुपीज़ है। अभी स्टार्टिंग प्राइस है इसलिए सिक्सटी सेवन परसेंट का डिस्काउंट है, सिर्फ नाइन्टी नाइन में मिल जाएगा। और ये जो टेस्ट है वो इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम में अवेलेबल है। तो इंग्लिश मीडियम के बच्चों को प्रॉब्लम होती है कि उनका कंटेंट ज़्यादा अच्छे से नहीं मिलता झारखंड के मार्केट में, तो ये प्रॉब्लम आपको नहीं आएगा। लेटेस्ट जो है इसका एग्जाम पैटर्न आपको इसमें मिलने के लिए, ठीक है। तो सॉल्यूशन वगैरह हर चीज़ है, एरर फ्री है, तो आप ले सकते हैं इसको। जल्दी इसमें इनरोल कर लीजिए क्योंकि दस तारीख से इसका प्राइस बढ़ जाएगा, दस सितंबर से प्राइस बढ़ जाएगा। डिस्काउंट कोड ऑफिसर लगा लीजिएगा, इससे आपको मैक्सिमम जो पॉसिबल डिस्काउंट है वो भी मिल जाएगा। और अगर कोई डाउट है इसके रिगार्डिंग तो व्हाट्सएप नंबर ये दिया हुआ है, यहाँ पे आप मैसेज करके कुछ भी पूछ सकते हैं अगर आपको पूछना है हमारे टेस्ट सीरीज़ के बारे में, ठीक है। इसके अलावा कुछ मत पूछिएगा क्योंकि यहाँ पे जो इंसान रिप्लाई दे रहा होता है वो कोई टीचर या एक्सपर्ट नहीं है, वो नॉर्मल बस आपका डाउट जो है टेस्ट सीरीज़ के रिगार्डिंग टेक्निकल इंसान है, ठीक है। तो इससे ये सब मत पूछिएगा कि कैसे पढ़ना है और क्या पढ़ना है, बहुत ज़्यादा इसको नॉलेज नहीं है। चलिए, अब कुछ लोग पूछ रहे थे आपके बारे में भी थोड़ा सा बता दीजिए, तो मैं एक छोटा सा परिचय दे देता हूँ जो लोग चैनल पे नए हैं। हालांकि ज़्यादातर लोग आप लोग चैनल पे नए ही लग रहे थे आपके कमेंट से, तो देख लीजिए, मेरा नाम ऋषिकेश कुमार है, ठीक है। SSC CGL 2022 में मैं सिलेक्टेड हूँ सीबीआईसी डिपार्टमेंट में। सीबीआईसी डिपार्टमेंट मतलब central board of indirect taxes and custom, ठीक है। इस डिपार्टमेंट में मेरा फाइनल सिलेक्शन हो चुका है। यूपीएससी सिविल सर्विसेज एग्जाम 2022 के प्रीलिम्स को मैंने क्रैक किया था अपने पहले प्रयास में। ये मेरा रोल नंबर है क्योंकि यूपीएससी नाम सुनते ही बहुत लोग डाउटफुल हो जाते हैं, तो ये रोल नंबर है, आप चेक कर लीजिएगा। 2022 का जो रिजल्ट का पीडीएफ होगा नाम वाला, उसमें मेरे नाम, इस रोल नंबर को सर्च करने के बाद आपको मेरा नाम दिखाई देगा, ऋषिकेश कुमार, ठीक है। सीएचएसएल 2018 में मैंने क्रैक किया था और दूसरे कई एग्जाम्स में जैसे कि रेलवे एनटीपीसी है, एसएससी स्टेनोग्राफर है, ऐसे गवर्नमेंट जॉब एग्जाम्स में अलग अलग लेवल्स तक मैं पहुंच चुका हूं। तो ये सब इसलिए बताना था क्योंकि कुछ लोग बोल रहे थे कि मतलब अपना थोड़ा क्वालिफिकेशंस भी बता दीजिए। और Jharkhand Exams में जहाँ तक बात है, आपका बोलना होगा कि Jharkhand Exams में आपका परफॉर्मेंस कुछ क्यों नहीं है, क्योंकि आखिरी जो JSSC CGL होता है उस वक्त मैं एलिजिबल नहीं था, बहुत छोटी उम्र थी मेरी। और दूसरे भी जो एग्जाम्स हुए थे जेएसएससी के उस वक्त या तो मैं एलिजिबल नहीं था या कुछ कारणवश मैं नहीं दे पाया था। मोस्टली जो प्रॉब्लम है वो एलिजिबिलिटी का ही है और उसके बाद तो हालत क्या ही रहा है झारखंड में एग्जाम्स का, वो आप सबको पता है, तो इसीलिए मैं नहीं दे पाया था। लेकिन अब इतना था, ये मेरा परिचय था। I hope आपको समझ में आ गया होगा। बाकी कोई डाउट वगैरह होगा तो पूछ लीजिएगा। चलिए अब मेन पार्ट पे आते हैं वीडियो का। अब वीडियो का जो मेन पार्ट है वो है डिस्कशन वाला पार्ट। तो यहाँ पर क्वेश्चन शुरू कर लेते हैं। तो आप सब लोग जो है कुर्सी की पेटी बांध लीजिए, दिमाग और कान और आँख भी सारा खोल खाल के बैठिएगा और यहाँ पे थोड़ा फोकस रहिएगा, ठीक है। हो सकता है लेक्चर थोड़ा सा लंबा रहे, लेकिन बहुत सारी चीज़ हम लोग इसमें जानेंगे, ठीक है। और सबसे हमारा मेन फोकस आज का ये रहना चाहिए इस लेक्चर में कि हम माइंडसेट समझें एग्जामिनर का, कि एग्जामिनर क्या सोच के पेपर बना रहा है, ठीक है, उसका माइंडसेट क्या है, ये हम लोग थोड़ा डिकोड करेंगे और एक क्वेश्चन से दो तीन चार बात सीखने का भी कोशिश करेंगे। चलिए पहला सवाल आ गया आपके स्क्रीन पर, ठीक है। चलिए कंप्यूटर जी दिखा दीजिए। इस सवाल को बनाने के लिए आपको हज़ार रुपये तो नहीं मिलेंगे, लेकिन हाँ एग्जाम में सिलेक्शन शायद ज़रूर मिल जाएगा। तो टी आर ए आई ट्राई, ये रेगुलेटरी बॉडी है, किस चीज़ से जुड़ी हुई है। अब यहाँ पे जो गेस्ट मास्टर होंगे, यहाँ पे जो सस्ते गेस्ट मास्टर होंगे वो देखेंगे कि सर ट्राई में टी है तो हम ऑप्शन में टी खोजते हैं। तो देखिए यहाँ भी टी है, यहाँ भी टी है, यहाँ भी टी है और यहाँ भी टी है, सब जगह टी है, तो कर लीजिए गेस, नहीं कर पाइएगा। तो हर जगह पे गेस वर्क नहीं चलता। तो ट्राई जो है इसका फुल फॉर्म क्या है, telecom regulatory authority of India. लिखिए इसको, लिखिए, सुनिए नहीं सिर्फ, देखिए बिस्तर पे सो के नहीं देखिएगा वीडियो, खड़ा होके देखिए, अच्छा से बैठ के देखिए। तो telecom regulatory authority of India तो किससे जुड़ा हुआ है, टेलीकॉम से, ठीक है। हिंदी में भी टेलीकॉम ही लिखा है बाबू, ये मत बोलना कि इंग्लिश में क्या बात करते हैं भाई, यहाँ भी यही लिखा है तो हम क्या करें। अच्छा, टी आर ए आई का फुल फॉर्म आप लिख लीजिए ट्राई का। ये इस्टेब्लिश कब हुआ था, 20 फरवरी 1997 को, ठीक है, उन्नीस सौ संतानवे 20 फरवरी को। ये भी लिख लीजिए, हालांकि फरवरी और या फिर उन्नीस सौ संतानवे भी याद रखेंगे तो हो जाएगा, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि ये क्वेश्चन रिपीट हो सकता है। अगर इसका घुमा फिरा के कुछ पूछना हुआ तो अगले एग्जाम्स में किसी न किसी जेएसएससी में या जेपीएससी में इस तरह का कोई और सवाल आ सकता है, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन में आ गए। दूसरा क्वेश्चन देखिए, होम रूल मूवमेंट के लिए है। होम रूल मूवमेंट जो है वो कब चलाया गया था, तो ये जो है सॉरी कब चलाया गया था नहीं है, ये किसके द्वारा चलाया गया था, किसने इसको शुरू किया था, तो इसका आंसर जो है वो एनी बेसेंट हो जाएगा, ठीक है, एनी बेसेंट इसका आंसर है। लेकिन सिर्फ यहाँ पर हम आंसर देख के आगे नहीं बढ़ा देंगे, जो बच्चा लिख रहा होगा ना, तुम ध्यान रखो कि लिखते वक्त आप सिर्फ ये नहीं लिखेंगे कि होम रूल मूवमेंट लिख लिए और बगल में लिख लिए एनी बेसेंट, ऐसे नहीं चलेगा भाई। ऐसे लिखोगे ना तो बर्बाद हो जाओगे। ये आधा चीज़ लिख के जा रहे हो। यहाँ पे देखो सवाल तुमको और बहुत सारा इन्फॉर्मेशन दे रहा है, जैसे होम रूल मूवमेंट जो है वो कब शुरू हुआ, 1916 में, तो ये कौन लिखेगा, ये लिखो। उसके बाद 1920 में क्या है, ये हम अपने तरफ से ऐड कर दे रहे हैं आपके लिए कि होम रूल जो लीग है उसका नाम चेंज करके स्वराज्य सभा इस नाम में कर दिया गया, स्वराज्य सभा, ठीक। और इस समय इसको लीड कौन कर रहे थे स्वराज्य सभा को, यानी किसके हाथ में इसका कंट्रोल दिया गया था, तो गांधी जी के हाथ में। तो इस समय गांधी जी इसको लीड कर रहे थे और बाद में ये डिसॉल्व हो जाता है, यानी ख़त्म हो जाता है, क्योंकि गांधी जी फिर कहाँ जाते हैं, मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स में नेशनल कांग्रेस के साथ प्रॉपर प्रॉपर वो जुड़ जाते हैं। तो ठीक है, ये होम रूल मूवमेंट के बारे में था। तीसरा सवाल है, कंप्यूटर का सवाल है, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है लेकिन अच्छा खासा इसमें तुमको जानकारी मिलेगा, ठीक है। जैसे बेसिक्स ऑफ कंप्यूटर में जो स्पीड है, ब्रैकेट में देखो क्या लिख रहा है, क्लॉक टाइम लिख रहा है, यानी कि स्पीड जो है उसको क्लॉक टाइम भी कहते हैं, ये भी लिखो। Of a C P U is measured in hertz, hertz में मेजर किया जाता है।
तो स्पीड किस में मेजर होता है ये खुद बता रहा है, हर्ट्ज से रिलेटेड एक क्वेश्चन शायद पहले भी आया था। तो क्लॉक टाइम जो है उसको स्पीड कहते हैं और उसको किस में नापा जाता है, मापा जाता है, हर्ट्ज में नापा जाता है। तो ये दो तीन बात आपको बता दिया क्वेश्चन ही, तो ये अगले एग्जाम में आपको ऑप्शन के रूप में शायद दिख जाएगा, ठीक है। तो इसमें पूछ रहा है कि किसको इसमें से एक मिलियन साइकिल पर सेकंड बोलते हैं, ठीक है, किलो, गीगा, मेगा या टेरा, इसमें कौन एक मिलियन साइकिल पर सेकंड हो जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा मेगा हर्ट्ज। तो उसके साथ साथ आपका क्या फर्ज बढ़ता है कि किलो, मेगा, टेरा और गीगा, इसको भी देख लेंगे। किलो का मतलब थाउजेंड साइकिल पर सेकंड, मेगा का मतलब मिलियन, टेरा का मतलब ट्रिलियन और गीगा का मतलब बिलियन। तो एक बिलियन साइकिल पर सेकंड होता है गीगा हर्ट्ज। तो ये चारों चीज़ का डेफिनेशन आप अपने साथ कॉपी में लिखेंगे। हिंदी मीडियम वाला बालक लोग ऐसा नहीं बोलना कि इंग्लिश में काहे लिखें सर, हिंदी में लिखें, इतना तो जानते ही होंगे, ठीक है। तो हर चीज़ मतलब हिंदी टाइपिंग थोड़ा मुश्किल है ना भाई, हमसे नहीं हो पाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर चार में आते हैं, M S Word. M S Word, PowerPoint, देखिए एम एस ऑफिस जो पूरा पूरी है ना, ये आपको सिलेबस में नाम से मेंशनड है, ठीक है, ऑफिस। तो ऑफिस का जितना भी है ना, वर्ड, पावर पॉइंट, एक्सेल, ये आपको बढ़िया से पता होना चाहिए। तो इसमें क्या है, शॉर्टकट की केस बदलने के लिए। अब बोलेगा अरे मास्टर ये क्या है, केस यहाँ कहाँ से आ गया हो, केस उस पढ़ना था, केस मुकदमा कहाँ से आ गया, तो ये वाला केस नहीं है बाबू, केस है ना कि जैसे देखो ये ए बी सी ये क्या है, स्मॉल लेटर में लिखा हुआ है, इसको अगर हमको कैपिटल सारा कर देना ना, ए बी सी ऐसे कर देना है, या कैपिटल को स्ट्रॉन्ग करना है, ये दोनों को स्मॉल करना है, माफ़ करना, तो ये दोनों को जब आपस में बदला बदली करना होता है ना, यही होता है केस बदलना। यानी कि अपर केस मतलब कैपिटल लेटर होता है, स्मॉल लोअर केस मतलब स्मॉलर लेटर होता है, स्मॉल लेटर, ठीक है, इंग्लिश वाला, ये सब भी लिख लो अगर नहीं आता है तो। तो ये जो केस बदलने के लिए आपका जो आंसर की में दिया हुआ है वो क्या है, डी वाला। शिफ्ट के साथ एफ थ्री दबाइएगा तो आपका केस बदल जाएगा, यानी कि स्मॉल लेटर कैपिटल हो जाएगा और कैपिटल लेटर स्मॉल हो जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच में, ठीक है। भारत के सबसे पुराने ईंट मंदिरों में से एक रसमंचा कहाँ स्थित है, ठीक है, ये एक मंदिर का नाम दिया और आपसे पूछ रहा है ये कहाँ है, तो ये थोड़ा अच्छा वाला सवाल है कि ये पश्चिम बंगाल में है, वेस्ट बंगाल में स्थित है, ये तो आपका आंसर हो गया। लेकिन इसके साथ साथ यहाँ पे आपको चार मंदिरों के नाम मैं दे रहा हूँ, ये थोड़ा कॉमन सवाल है, ठीक है, जनरली लोगों को पता होना चाहिए, अगर आपको नहीं पता जिसके बारे में भी चारों में से उसको लिख लीजिए, ठीक है। जैसे बृहदेश्वर टेम्पल जो है वो कहाँ है, तंजावुर तमिलनाडु में। कोणार्क सूर्य मंदिर कोणार्क उड़ीसा में है। खजुराहो मंदिर जो है वो मध्य प्रदेश में, और कैलाश जो मंदिर है वो इलोरा महाराष्ट्र में है। अच्छा, कैलाश मंदिर के बारे में ही वही बात है ना कि एक पहाड़ को, एक सिंगल पहाड़ को काट करके एक मंदिर का शेप दिया गया है, तो ये भी आपको एग्जाम में बहुत काम का चीज़ है, ठीक है, ये आ सकता है इस तरह से घुमा के। तो ये चार चीज़ जो है ये भी आप एक्स्ट्रा अपने नोट्स में ऐड कीजिए, और ये तो आप लिखिए ही लिखिए, ठीक है। चलिए फिर आते क्वेश्चन नंबर सिक्स में। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स में आप देखो बहुत सारे लोग आपको बताते हुए दिखेंगे कि जो जेएसएससी का एग्जाम है या फिर जनरल धारणा भी होती है कि सीएनटी एसपीटी ये सब जेएसएससी का चीज़ नहीं है, जेपीएससी का चीज़ है। लेकिन C N T S P T जो है वो झारखंड के इतिहास से इतने अच्छे तरीक़ा से जुड़ा हुआ है ना कि वो आपको एटलीस्ट उसका बेसिक्स पता होना चाहिए। ये नहीं कि डेप्थ में नहीं भी पता तो चल जाएगा, लेकिन बेसिक्स जरूर आपको पता होना चाहिए। तो छोटा नागपुर टेनेंसी एक्ट जो है वो किस साल पास किया गया था? 1908 में किया गया था। ये आपको <clears throat> पता होना चाहिए, ये बेसिक है। इसको आप ये नहीं बोल सकते कि सी एन टी तो था वो सिलेबस में नहीं था तो वहाँ कहाँ से आ गया। ये आपको झारखंड का इतिहास से सवाल पूछ रहे हैं बेसिकली, तो आप उसको इसमें गिनिएगा और इस तरह के सवाल आएंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर सात में आ जाते हैं। अब देखिए कितना अच्छा सवाल है। हमेशा मैं आपको बोलते रहता हूँ कि जो चारों ऑप्शन है उसको अच्छा से देखिएगा। जब आप ऑब्जर्व करेंगे ना चारों ऑप्शन को, थोड़ा सा गूगल कीजिए या फिर किताबों में देखिए तो बहुत अच्छा चीज़ सिखाएगा। यहाँ तो देखिए एक बेसिक चीज़ पूछ रहा है कि साहित्य अकादमी पुरस्कार विजेता संथाल संथालीकृत सिसिर जली के लेखक कौन थे? तो सिसिर जली के जो ले, लेखक हैं वो कालीचरण हेम्ब्रम हैं। ठीक है, ये बात हम समझ गए। इससे हम एक और बात क्या जाने कि ये जो है कालीचरण हेम्ब्रम जी, ये इनको क्या मिल चुका है? साहित्य अकादमी पुरस्कार से नवाजा गया है। लेकिन उसके बाद जब तीन ऑप्शन को आप खोलिएगा ना, जो बाकी का ऑप्शन है, मैंने पिछले वीडियो में भी आपको बोला था कि तीनों जो ऑप्शन हुआ है ना, वो तीनों ऑप्शन को आप एक बार थोड़ा देख लीजिए कि वो क्यों दे रहा है। इतना कोई महान व्यक्ति होगा तभी यहाँ ऑप्शन में आने के भी वो काबिल बना है। ऐसा नहीं ना कि मेरा और आपका नाम यहाँ पे ऑप्शन में आ जाएगा। चलिए किसी दिन आ भी सकता है, लेकिन अभी तो फिलहाल हम लोग उस लेवल पे नहीं है कि हम लोग ऑप्शन में भी आ सकें। तो ऑप्शन में आने के लिए इन तीन व्यक्तियों ने क्या किया था, चलिए वो भी देख लेते हैं। तो ऑप्शन ए जो है रबीलाल तुडू, आपको याद होगा अगर पिछले कुछ वीडियोस में, तो इन्होंने क्या लिखा था, परसी खातिर, ये इनका लिखा हुआ है। इसके लिए भी इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार मिल चुका है। ठीक है, एक इनको मिला, इनको भी साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है। ऑप्शन बी जो है जमादार किस्कू, इनको क्या मिला है, इनको भी साहित्य अकादमी पुरस्कार मिल चुका है और इन्होंने लिखा था माला मुदाम, मुदाम है कि मदाम है नहीं पता अंग्रेजी में, तो हम तो ऐसे ही याद किए हैं, तो आप देख लीजिएगा, स्पेलिंग से आप मिला लीजिएगा। इसके लिए भी इनको मिल चुका है साहित्य अकादमी पुरस्कार, तो ये भी साहित्य अकादमी पुरस्कार विजेता हैं। और आदित्य कुमार मंडी <clears throat> ये जो है, इन्होंने भी बंचाओ लरहई ऐसे करके नाम था, ये स्पेलिंग है इसका, ठीक है, लरहई, इसके लिए इन इनको भी साहित्य अकादमी पुरस्कार मिल चुका है। तो चारों के चारों लोग इसी पुरस्कार से सम्मानित लोग हैं। तो चारों का नाम आप देखिए, क्योंकि अगर एक व्यक्ति के नाम से आ सकता है तो बाकी तीन के भी नाम से आ सकता है, किसी ना किसी एग्जाम में रिपीट मार सकता है। तो चारों ऑप्शन आप लिख लीजिएगा अपने कॉपी में। चलिए, और वैसे भी झारखंड का जो कल्चर है ना उसके ऊपर बहुत अच्छा फोकस रह रहा है जेएसएससी का, और जेपीएससी में भी ऐसा कुछ होगा तो ध्यान रखिएगा, थोड़ा कल्चर रिलेटेड जो सवाल है ना उसको ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर आठ में आते हैं, ठीक है। ये तो नॉर्मल फैक्चुअल सवाल है। और झारखंड में देखिए जल, जंगल और ज़मीन, इससे रिलेटेड जो फैक्ट्स है और डेटा है ये आपको अच्छा से याद होना चाहिए, ठीक है। इसमें कोई कोताही आपको नहीं बरतना है। तो रिजर्व फॉरेस्ट जो है वो कितना परसेंट है टोटल रिकॉर्डेड फॉरेस्ट एरिया का, तो ये जो है ये डेटा है नॉर्मल अठारह परसेंट, इसको आप यहाँ से मार्क कर सकते हैं। पॉइंट में देखिए इतना नहीं खेल रहा है जेएसएससी, अभी तक तो नहीं खेल रहा है, तो पॉइंट में अगर नहीं भी याद है, नॉर्मल संख्या भी याद है तो यहाँ तो काम हो जा रहा है। लेकिन फिर भी हम बोलेंगे कि जेएसएससी जो एग्जाम है ना और जेपीएससी वगैरह, यहाँ पे थोड़ा सा पॉइंट के साथ भी खेला था पिछले बार जेपीएससी में, तो आप कोशिश कीजिएगा कि पॉइंट में भी याद रखें तो फ़ायदे में ही रहिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर नौ है। अब क्वेश्चन नंबर नौ, एक मिनट, हाँ चलिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर नौ है। क्वेश्चन नंबर नौ है ना, थोड़ा सा क्लासिक क्वेश्चन है कि थोड़ा सा आप कॉमन सेंस लगाएंगे। अगर आप अभी तक आपका उम्र जो है ट्वेंटी प्लस तो हुआ ही होगा जो लोग भी वीडियो देख रहे हैं, तो अभी तक आपने कुछ भी ऑब्जर्व किया अपने आसपास तो ये क्वेश्चन आप कर सकते थे। पूछ क्या रहा है कि राइस डैश है इन झारखंड, यानी झारखंड में चावल डैश है। ये डैश का मतलब क्या, दूसरी प्रमुख फसल है, कभी नहीं पैदा किया जाता है रावल राइस को यानी चावल को, पैदा करना मुश्किल है चावल को, या प्रमुख फसल है। अब देखिए अगर आपको ऐसे तो ज़्यादातर लोग इसको आराम से दे देंगे, इसका आंसर बहुत ईजी टाइप का क्वेश्चन है, लेकिन अगर मान लीजिए आपको बहुत ज़्यादा नहीं भी पता, ठीक है, आपको नहीं पता चावल उवल क्या होता है, झारखंड के आप नहीं हैं, बाहर के हैं, बहुत ज़्यादा आपको नहीं भी नॉलेज है, तब भी आप ये दिमाग लगाइए कि नेवर ग्रोन, कभी नहीं पैदा किया जाता राइस को झारखंड में। ऐसा मतलब ये एक्सट्रीम जो वर्ड है ना यहाँ पे नेवर, ये बहुत कम चांस होता है कि जिसमें ये सब लगा देगा ये सही होगा कि कभी नहीं उगाया जाएगा चावल झारखंड में या कभी नहीं उगाया गया। तो ऐसा थोड़े है कि हज़ार दो हज़ार साल में कभी चावल उगाया ही नहीं होगा कोई भी इंसान। तो ये क्या है, बहुत एक्सट्रीम है, तो इसको आप काट सकते हैं। अब आता है तीन ऑप्शन, इसमें क्या है कि प्रमुख फसल है, पैदा करना मुश्किल है, या दूसरी प्रमुख फसल है। पैदा करना मुश्किल है, डिफिकल्ट टू ग्रो, ये भी कट जाएगा क्योंकि झारखंड में बहुत सारे लोग चावल खाते हैं, तो ऐसा नहीं होगा कि सारा का सारा चावल हम लोग बाहर से ही मंगा के खा रहे होंगे, कुछ तो यहाँ पे उगता होगा, बहुत डिफिकल्ट नहीं होगा। तो ये दो ऑप्शन कटता है। अब ए और डी में आप दिमाग लगा सकते हैं थोड़ा, अब इसमें गेस वर्क भी ले सकते हैं कि सेकंड डोमिनेंट है या मोस्ट डोमिनेंट है, यानी प्रमुख है या दूसरी प्रमुख फसल है। तो इसमें आप जाएंगे तो आप आराम से खेल सकते हैं, फिफ्टी फिफ्टी में आपका आ जाएगा। और थोड़ा दिमाग लगाइएगा, अच्छा अपना गेस वर्क के साथ भी जाइएगा तो डोमिनेट प्री डोमिनेंट क्रॉप में आप मार सकते हैं। अदरवाइज ये सब आपको पता होना चाहिए। तो इसके साथ साथ आप झारखंड में जितना खरीफ और रबी का फसल होता है वो सब किस मात्रा में उगाया जाता है, कहाँ कहाँ उगाया जाता है और क्या क्या फसलों के नाम है, इसको भी थोड़ा सा देख लेंगे साइड साइड में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दस में आते हैं। देखिए इससे बहुत सारा और चीज़ आपको सीखना है। पिछले बार ही हम आपको बताए थे कि फुल फॉर्म वाला क्वेश्चन जो है आ रहा है कंप्यूटर में, और यहाँ पे एक सिंपल सा आईएसपी का फुल फॉर्म पूछा, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर होता है, ठीक है, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर होता है। जैसे कि कौन हो गया आपका, बीएसएनएल एक इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर है, जियो आपका इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, मतलब बेसिकली ऐसा कंपनी जो आपको इंटरनेट का सर्विस देता है। तो किसी एग्जाम में ऐसे भी दे देगा कि जियो कॉमा बीएसएनएल ये सब क्या है, इनमें से इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर है, डोमेन नेम प्रोवाइडर है या क्या है, सर्च इंजन है, ऐसे करके आपको दे देगा। तो बीएसएनएल जियो ये सब क्या है, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर है। एग्जाम्पल भी देख लीजिए। अब चार और जो है यहाँ पे इसको भी देख लीजिए कि U R L, H T T P, H T M L और डी एन एस, इसका फुल फॉर्म भी यहाँ पे दिया हुआ है। यू आर एल मतलब यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, इसको ध्यान में रखिएगा। एच टी टी पी मतलब हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, ठीक है, ऐसे करके एच टी टी पी जो भी वेबसाइट हुआ देखिएगा उसके सामने ऐसे करके लिखा जाता है हल। और यही एच टी टी पी का जो एस लगा देगा नहीं एस, इसका मतलब होता है सिक्योर, ठीक है, सिक्योर, ताला लगल रहेगा एगो हरा रंग का, तो ये होता है एच टी टी पी एस। और एच टी टी पी मतलब hyper text transfer protocol. H T M L जो है वो हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज होता है, समझ रहे हैं ना।
हाँ, और डीएनएस जो है वो पहले वाला क्वेश्चन में भी आया है, तो डीएनएस आप यहाँ से लोकेट कर लेंगे कि डोमेन नेम सिस्टम होता है। अब कुछ लोग बोलेगा कि सर इतना ईजी सवाल भी आता है तो <clears throat> क्या होगा, मतलब एग्जाम में ऐसा ईजी आएगा कि हार्ड आएगा। देखो ईजी हार्ड भाई हम लोग को क्या मालूम ईजी आएगा कि हार्ड आएगा। कहना यह है कि आप एग्जामिनर का माइंडसेट समझिए। एग्जामिनर यहाँ पे क्या कर रहा है, थोड़ा सा इसको देखिए कि अगर मान लीजिए बहुत ज़्यादा टफ क्वेश्चन सेट कर दिया जाता है, ठीक है, एकदम बहुत हाई लेवल का सारा का सारा क्वेश्चन हाई लेवल डालता है, तो होगा क्या कि जो झारखंड का जो मेन कोर ऑडियंस है, जो मतलब थोड़ा रूरल एरिया में रहता है, उसके पास संसाधनों की थोड़ी कमी है, वो आके बोलेगा कि मेरे पास पढ़ने के लिए केवल एनसीईआरटी थी, ठीक है। वो तो यही बोलेगा ना कि मेरे पास पढ़ने के लिए केवल एनसीईआरटी थी, जो कि हमको अपने सरकारी विद्यालय से मिला था, उसके अलावा मेरे पास कोई बुक नहीं था। तो इतना हार्ड हार्ड आप, आप जो क्वेश्चन दिए हम कहाँ से पढ़ते। तो कोई भी आयोग जो होता है ना, कमीशन होता है, वो हमेशा जस्टिस करने का कोशिश करता है कि सब कोई को उसमें एक लेवल प्लेइंग फील्ड मिले। तो इसीलिए आयोग अपने तरफ से बहुत ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं डालेगा, ऐसा देख करके लग रहा है। हालांकि अपना तैयारी हमेशा अपर लेवल का रखिए, जितना आप जाना चाहते हैं उसके ऊपर का तैयारी कीजिए। लेकिन एक मैं आपको माइंडसेट दिखा रहा हूँ कि माइंडसेट किस तरह का होता है, ठीक है। इस तरह के कौन सा कंप्यूटर है जिसको पीसी बोलते हैं, ठीक है, पीसी। एक तो हम लोग का दोस्त था, उसका निकनेम भी पीसी था। चलिए अब तो बड़ा हो गया तो नहीं बोल सकते। तो ये जो पीसी है ना, इसमें देखिए चार ऑप्शन है। तो पीसी किसको कहते हैं? तो पीसी जो है ना वो माइक्रो कंप्यूटर को कहते हैं। माइक्रो कंप्यूटर सबसे छोटा वाला कंप्यूटर, यानी आपके घर में जो लैपटॉप रखा हुआ है, जो डेस्कटॉप रखा हुआ है ना, उसी को बोलते हैं पीसी, माइक्रो कंप्यूटर। इससे थोड़ा ऊपर बढ़िएगा तो क्या आएगा, मिनी कंप्यूटर आएगा, ठीक है। मिनी कंप्यूटर क्या होता है, थोड़ा सा साइज इसका बढ़ जाएगा, मतलब एक दो तीन टेबल के जितना साइज़ का हो जाएगा। मेन फ्रेम कंप्यूटर जो है वो काफ़ी बड़ा साइज़ का हो जाएगा, मतलब एक आपके घर में जो अलमारी होगा ना, गोदरेज हम लोग जिसको कहते हैं, लगभग उस साइज़ का रहता है मेन फ्रेम, उससे थोड़ा बड़ा ही कह लीजिए। तो ये हो गया मेन फ्रेम कंप्यूटर। और इससे भी बड़ा जब जाइएगा ना तो सुपर कंप्यूटर है। जैसे जैसे आप बढ़िएगा वैसे वैसे इसका स्पीड और पावर भी बढ़ रहा है। याद रखिएगा माइक्रो कंप्यूटर नाम से नाम से माइक्रो है, सबसे लेस पावरफुल है, फिर ये थोड़ा ज़्यादा, फिर ये थोड़ा ज़्यादा, और सुपर कंप्यूटर सबसे पावरफुल और सबसे बड़ा साइज़ का भी कंप्यूटर है, ठीक है। इसका हाई परफॉर्मेंस कंप्यूटिंग के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसका जो सबसे बड़ा फेमस जो यूज़ है वो क्या है, वेदर फोरकास्टिंग में, ठीक है। यानी कि मौसम विभाग इसको इस्तेमाल करता है कि मौसम किस तरह का होगा, साइक्लोन किस तरफ से आएगा, चक्रवात वगैरह, तूफान वगैरह को प्रिडिक्ट करने के लिए इसका इस्तेमाल होता है। तो सुपर कंप्यूटर का यूज़ देख लीजिए, हो सकता है कभी किसी एग्जाम में ऐसे करके पूछेगा कि वेदर फोरकास्टिंग में इस चारों में से किसका इस्तेमाल होता है, तो सुपर कंप्यूटर का इस्तेमाल होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बारह में आते हैं। अब देखिए ऑपरेटिंग सिस्टम वाला फिर से घुमा फिरा के आ ही गया। तो इसमें से कौन सा एक ऑपरेटिंग सिस्टम है? आंसर बड़ा आसान है, विंडोज़ टेन है। लेकिन इसके साथ साथ कुछ और बातें जान लीजिए। ऑपरेटिंग सिस्टम यानी ओएस का और क्या क्या एग्जाम्पल है। तो एक जो है आपका ये हो गया Linux, L I N U X, Linux, ठीक है। उसके साथ हो गया आपका एंड्रॉयड, ठीक है, एंड्रॉयड हो गया। उसके बाद जो महंगा लोग देख रहे होंगे वो आईओएस, ये क्या है, एप्पल वाला जो मोबाइल वाला रहता है ना आईफोन, उसमें यही वाला ऑपरेटिंग सिस्टम रहता है आईओएस। हम लोग के तो खैर नसीब में नहीं है, लेकिन किसी दिन हो भी जाए शायद। तो ये हो गया आपका ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है। उसके बाद मैकिनटोश, मैक ओएस जिसको कहते हैं, ये भी एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो ये हो गया कुछ कुछ ऑपरेटिंग सिस्टम का नाम, ये आपके अगले एग्जाम में काम आ सकता है। विंडोज़ 10 जो है वो भी आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है, विंडोज़ के आगे जो भी लगा दो ऑपरेटिंग सिस्टम है। बाकी जो सॉफ्टवेयर यहाँ पे दिया हुआ है उसके बारे में भी थोड़ा जान लीजिए। एम एस ऑफिस जो क्या है, इसमें ऑफिस रिलेटेड काम होता है, यानी कि डॉक्यूमेंट बनाना, स्प्रेडशीट बनाना, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन बनाना, ये सब एम एस ऑफिस में होता है। पेज मेकर में डॉक्यूमेंट बनता है, डॉक्यूमेंट यानी कि बुक हो गया, मैगजीन हो गया, ठीक है, बुक, मैगजीन, कॉमिक्स, ये सब पेज मेकर में। और अडोबी इन डिज़ाइन में भी वही काम है, बुक, मैगजीन, ये सब बनाने का काम होता है अडोबी इन डिज़ाइन में, ठीक है। अडोबी पढ़ते हैं बाबू, समझे, अडोब नहीं, अडोबी पढ़िएगा। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर 12। क्वेश्चन नंबर 13 में आते हैं। क्वेश्चन नंबर 13 देखिए, अभी थोड़ा देर पहले आप लोग जो कमवा कर रहे थे ना, वही पूछ दिया। देखिए कितना तेज दिमाग है इसका। बेसिकली आप लोग क्या करते हैं इसको समझिएगा, क्वेश्चन से रिलेट कर इधर उधर का बात नहीं कर रहे। एक टैब खोलिएगा, इसमें खुला रहेगा फेसबुक, ठीक है। एक दूसरा टैब आप खोलते हैं, इसमें खोलिएगा इंस्टाग्राम, और तीसरा टैब आप ऐसे ही मन का शांति के लिए खोल लेते हैं जेएसएससी का भी, कि चलिए जेएसएससी का कोई अपडेट आया तो। अब पहला टैब में थोड़ा सा फेसबुक चलाइएगा, इधर उधर मीम वूम देखिएगा, फिर यहाँ से जाइएगा इंस्टाग्राम में और थोड़ा रील देखिएगा, फिर यहाँ से जाइएगा जेएसएससी में और देख लीजिएगा कुछ अपडेट आया है क्या, फिर जाइएगा वापस इंस्टाग्राम में, फिर फेसबुक में, फिर इंस्टा, फिर फेसबुक, फिर इंस्टा। ये जो इधर उधर इधर उधर इधर उधर एक वेबसाइट से दूसरा वेबसाइट आप लोग करते रहते हैं ना, यही पूछ रहा है कि क्या है इसको, इस काम को क्या बोलते हैं, तो इस काम को बोलते हैं सर्फिंग, ठीक है, हिंदी में भी सर्फिंग है बोलते हैं, ठीक है। तो ये जो होता है एक वेबसाइट से दूसरा वेबसाइट में मूव करना, इसको बोलते हैं नेट सर्फिंग, ठीक है, इंटरनेट सर्फिंग या फिर नेट सर्फिंग, ठीक। तो अभी बाबूजी जब डांटेंगे ना ये सब करते हुए तो बोलेंगे क्या करते रहता है रे दिन भर मोबाइल में, तो बोलिएगा पापा सर्फिंग करते, सर्फिंग, समझे, यही करते हैं आप लोग। तो ये है सर्फिंग। चलिए अपलोडिंग क्या होता है, तो अपलोडिंग होता है ना, अपलोडिंग सीधा नाम से पकड़िए, जिनको आता है भैया वो उसके लिए नहीं बता रहे, हर कोई नहीं जानता ना। तो अपलोडिंग का मतलब अप है, यानी कि ऊपर आप कुछ भेज रहे हैं, तो अपने कंप्यूटर से या अपने मोबाइल से सर्वर में जब आप कोई फाइल भेजते हैं ना, उसको कहते हैं अपलोडिंग। कोई फाइल या कोई जानकारी, कोई डेटा जब भेज रहे हैं तो अप का मतलब ऊपर है, तो ध्यान रखिएगा अपलोडिंग है, ठीक। अपलोडिंग समझ गए। डाउनलोडिंग बेसिकली क्या होता है ना कि सर्वर से अपने कंप्यूटर में डाउन यानी कि नीचे कुछ ला रहे हैं, डाउनलोड कर रहे हैं, अपने कंप्यूटर में कुछ ला रहे हैं या अपने मोबाइल में कुछ ला रहे हैं, कोई फाइल डाउनलोड कर रहे हैं, कोई गाना, कोई मूवी, कुछ इस तरह का चीज़ डाउनलोड कर रहे हैं, तो वो होता है डाउनलोडिंग, ठीक है, नीचे लाना। और अटैचमेंट पिछले बारे में भी हम लोग देखे थे, अटैचमेंट क्या है, कोई भी एक फाइल अगर आप अटैच कर दे दूसरे किसी मेन फाइल के साथ तो वो होता है अटैचमेंट, ठीक है, अटैच करना यानी कि जोड़ना, ठीक। तो इतना समझ में आ गया। क्वेश्चन नंबर 14 देखिए, झारखंड के करंट अफेयर्स का सवाल है।
अब इस पूरे स्टेटमेंट को अच्छे से पढ़ के अपने दिमाग में बैठा के कॉपी में भी बैठाइएगा और रिवीजन भी कीजिएगा, क्योंकि ये क्वेश्चन रिपीट होने का बहुत हाई चांस है, ठीक है, बहुत हाई चांस है। इसमें क्या है, मार्च 2023 में झारखंड के एक व्यक्ति को प्रेसिडेंट से अवार्ड मिला था, किस कैटेगरी में? स्वच्छ सुजल शक्ति सम्मान, इतना बड़ा नाम है, एस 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 एस, स्वच्छ स्वच्छ सुजल शक्ति सम्मान मिला था इस कैटेगरी में। पाइपलाइन उनके गांव में पाइपलाइन वगैरह ऑपरेट करने के लिए इनको मिला था। तो इन किसको मिला था? तो मुन्नी देवी जी को मिला था, ठीक है। ये तो क्वेश्चन हो गया, लेकिन इसके साथ साथ तीन बात आप और जानिए कि इसी टाइम पे दो और लोगों को मिला था। जैसे मुन्नी देवी के बारे में तो आप लोगों ने देखा कि इनको स्वच्छ सुजल शक्ति सम्मान के लिए पाइपलाइन वगैरह लगाने के लिए अवार्ड मिला। ये रहती कहाँ है? तो रांची झारखंड में रहने वाली हैं, ठीक है, तो रांची से हैं ये। उसके साथ साथ पूजा देवी जी को भी मिला था। इनको किस कैटेगरी में मिला था? तो स्वच्छ भारत अभियान इस कैटेगरी में मिला था। और इसमें क्या, वो अपने गांव को प्लास्टिक फ्री बनाई थी, यानी प्लास्टिक मुक्त, प्लास्टिक मुक्त गांव बनाने के लिए किसको मिला था? पूजा देवी जी को मिला था। ये कहाँ के हैं? तो ये कोडरमा से रहने वाली हैं। फिर पार्वती देवी को मिला था, इसको कि, किस कैटेगरी में मिला था इनको? तो इनको कैच द रेन, ठीक है, कैच द रेन यानी वाटर कंजर्वेशन के लिए मिला था, पानी का बचाव करने के लिए मिला था, और ये भी कोडरमा से रहने वाले। तो ये तीन नाम आपको याद होना चाहिए, किसी ना किसी एग्जाम में आ सकता है। साथ में मार्च 2023 ये भी टाइम याद होना चाहिए कि उस टाइम इनको मिला था इन लोगों को, ठीक है, तीनों झारखंड से हैं। क्वेश्चन नंबर 15 में आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 15 में आप देखिए, 11 दिन का international mega trade fair organise हुआ था। ट्रेड फेयर यानी कि मेला, तो ये कंडक्ट हुआ था अप्रैल 2023 में मोराबादी मैदान में। तो कहाँ है बेसिकली? तो बेसिकली ये क्वेश्चन आपसे ये नहीं पूछ रहा है कि 11 day international mega trade fair ये कहाँ हुआ था, नहीं भी जानते ना तो इतना तो जानिए कि मोराबादी मैदान कहाँ है, ठीक है। आप लोग जो भी लाइफ में एक बार कभी रांची तो गए ही होंगे, तो वहाँ का बहुत फेमस जगह है मोराबादी मैदान, बहुत सारा यहाँ पे बड़ा बड़ा इवेंट होता है। तो ये जो है ये रांची का जगह है। तो इस क्वेश्चन से हम कुछ कुछ चीज़ सीखे। क्या? सबसे पहले तो India international mega trade fair ये ग्यारह दिन का था, ये एग्जाम में आ सकता है। कब कंडक्ट हुआ? अप्रैल 2023 में कंडक्ट हुआ। कहाँ हुआ? मोराबादी रांची में कंडक्ट हुआ, ठीक है। एक क्वेश्चन आपको कितना सारा बात सिखा के जाता है। अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को भी अच्छे से पढ़ेंगे, अच्छे से नोट डाउन करेंगे, तो कितना सारा बात है जो आप सीख सकते हैं, ठीक है। कुछ लोग कंप्लेन करते रहते हैं कि भाई बुक है, बुक है, इतना बड़ा बुक कैसे पढ़ेंगे। बुक है तो भाई बुक ठीक है, अपने जगह एक रेफरेंस के लिए यूज़ कीजिए, लेकिन यहाँ से आप टॉपिक स्कीम कीजिए, यहाँ से आइडेंटिफाई कीजिए थीम को कि थीमवा क्या है, ठीक है। हर चीज़ पढ़ लेना पॉसिबल नहीं होता, लेकिन जो पढ़िए वो अच्छा से पढ़िए, थीम से उठा के पढ़िए। चलिए क्वेश्चन नंबर 16 में आते हैं। प्रधानमंत्री ने कितने रुपया का सिक्का निकाला पार्लियामेंट इनॉग्रेशन डे का, जो कि मई 2023 में हुआ था। तो मई 2023 में जो नई संसद है उसका उद्घाटन दिवस था, तो उस दिन कितने रुपए का सिक्का निकाला? तो 25, 75, 50, 100। अब देखिए आप लोग इतना तो देख ही रहे होंगे न्यूज़ में कि पिछले साल से क्या चल रहा है, आज़ादी का अमृत महोत्सव, 75 साल हो गए हमारी आज़ादी के, उससे ज़्यादा ही हो गए वैसे तो, लेकिन चलिए 75 साल।
तो यहाँ क्या चल रहा है, अमृत महोत्सव चल रहा है, अमृत काल की बात की जा रही है। तो जहाँ भी आप देखेंगे ना 75 या अमृत, अमृत महोत्सव या अमृत काल, इससे रिलेटेड कुछ ना कुछ इवेंट होते रहता है। तो इसीलिए जब आप 75 देखिएगा तो आपका दिमाग खनकना चाहिए कि हाँ 75 चल रहा है। इसीलिए थोड़ा बहुत न्यूज़ भी देखते रहिए, या फिर घर में जो आपका लोकल न्यूज़पेपर आता है ना, थोड़ा थोड़ा हर दिन हैबिट डालिए कि कम से कम 15-20 मिनट उसको पलटिए, 15 से 30 मिनट रोज़ पलट के एक बार देखिए। वैसे भी अच्छा ही लगता है, अपडेट रहिएगा तो बढ़िया लगेगा ना। तो लोकल न्यूज़पेपर है उसको देखिए, ऐसा नहीं कि आप उससे बैठ के नोट्स बना रहे हैं या याद कर रहे हैं, उतना मतलब प्रैक्टिकल चीज़ नहीं है, लेकिन अवेयर रहिएगा ना तो ये सब क्वेश्चन अच्छे से बना पाइएगा, ये सब कोई टफ सवाल नहीं रहेगा आपके लिए। तो ये अपना इंट्यूशन से आप मार सकते हैं, छोड़ के नहीं आना है ऐसा सवाल, ठीक है। 17 नंबर में आता है तिलैया डैम, बहुत सुंदर डैम है, कौन से नदी पर बना हुआ है? सिंपल सा सवाल है, बराकर नदी इसका आंसर हो जाएगा। लेकिन उसके साथ जब डैम देख लिए आप कि डैम जो है इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक ना। तो तेनुघाट डैम ये कहाँ है? दामोदर नदी बोकारो डिस्ट्रिक्ट में। मैथन डैम बराकर नदी धनबाद डिस्ट्रिक्ट में। तिलैया डैम जो अभी देखे बराकर नदी कोडरमा डिस्ट्रिक्ट, और कोनार डैम जो है वो कोनार नदी हजारीबाग में, ठीक है। तो ये चार हम इंपॉर्टेंट डैम का नाम दिए, इससे ज़्यादा ज़रूरी है कि इससे ज़्यादा भी आप लिखिए, लेकिन ये थोड़ा ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 18, पिछला वाला में बोले थे कि नहीं बोले थे कि जहाँ जहाँ इंपॉर्टेंट और है उसका माइंस का लोकेशन, ये सब याद कीजिए, आया कि नहीं आया? सेम यहाँ पे रिपीट मारा ना क्वेश्चन। तो देखिए क्या है, नौमुंडी झारखंड में कौन सा अयस्क प्रचुर मात्रा में है? तो लौह अयस्क, आयरन ओर है। तो आयरन ओर हम लोग देख लेंगे। इसके साथ हम हम लोग को क्या देखना है कि यूरेनियम कहाँ कहाँ मिलता है। तो पहले भी बात हो चुका है, बहुत हम दो तीन बार बता दिए, यूरेनियम कहाँ मिलता है, जादूगोड़ा माइन जो कि है आपका ईस्ट सिंहभूम डिस्ट्रिक्ट यानी कि जमशेदपुर के आसपास में। तो यूरेनियम आप देख लिए। कॉपर कहाँ आपको मिलेगा, तो राखा माइन मिलेगा, ठीक है। राखा माइन कहाँ है, ईस्ट सिंहभूम में है। अब बॉक्साइट यानी कि जो एल्युमिनियम का ओर है, एल्युमिनियम का ओर वो जो है आपको लोहरदगा में मिलेगा, लोहरदगा माइन में, ठीक है। तो ये चार इंपॉर्टेंट माइन है जो आपको ऑप्शन में मिला। इसके साथ साथ और भी लगा लेंगे, लेकिन ये सब जरूरी है। तो एक काम कीजिए आपकी पूरा एक चार्ट ही बना लीजिए, 15-20 जो इंपॉर्टेंट मिनरल है झारखंड का वो कहाँ कहाँ मिलता है, और जो माइंस वगैरह है, कुछ फेमस माइंस है उसका नाम। हालांकि मेरे पास ये सब नोट्स है, लेकिन अब क्या कीजिएगा, वो उतना नोट्स वगैरह शेयर करने का ये नहीं है, वो पढ़ाना पड़ जाएगा पूरी तरह से, ठीक है, क्योंकि मेरा इनकम्प्लीट है, मतलब सेल्फ मेड नोट्स है, तो उसका कोई मतलब नहीं बनता है। हाँ, टेस्ट सीरीज़ का फिर से याद दिला देंगे कि 10 सितंबर से प्राइस बढ़ रहा है बाबू, लेने का ले लीजिएगा। एक टेस्ट जो है वो आपका फ्री है, ऐप में ही जाके आप दे सकते हैं। और हाँ, लेक्चर का जो पीडीएफ है वो भी आपको मोबाइल ऐप में ही मिलेगा। बहुत लोग पीडीएफ के बारे में कंफ्यूज रहते हैं, तो मोबाइल ऐप में आप ई बुक वाले सेक्शन में जाइएगा ना, ई बुक्स में, तो वहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा, ये वाला पीडीएफ अपलोडेड रहेगा। लेकिन हाँ, लेक्चर का जो नोट्स है, जो हम ऐसे ऐसे चीज़ चाह रहे हैं, वो सब नहीं मिलेगा, वो आपको वीडियो में ही यहाँ पे मिलेगा, ठीक है। कूपन कोड जो डिस्काउंट का है वो ऑफिसर है, व्हाट्सएप नंबर ये रहा। चलिए क्वेश्चन नंबर 19 में आते हैं। Patratu thermal power point, power plant जो है, पावर प्लांट अंग्रेजी बोलने में जीबान खड़खड़ा जाता है भाई। तो ये जो है ये कहाँ पर है? तो ये रामगढ़ डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है, रामगढ़ में है। रामगढ़ में ही ये वाला जो जलेबी घाटिया है ना जी, याद है, जाते हैं कि नहीं जी आप लोग रामगढ़, मस्त जगह है ये। तो ये जो जलेबी घाटी है ना रामगढ़ में, ये इसको क्या बोलते हैं, इसी को बोलते हैं पतरातू घाटी।
तो वहीं पे आपको मिलेगा पतरातू थर्मल पावर प्लांट, उसी जगह पे मिलेगा। तो रामगढ़ या देख लीजिए, रामगढ़ से पिछले बार भी एक दो क्वेश्चन दिखा था और यहाँ भी दिख रहा है। तो रामगढ़ ऐसे तो सारे जिला के बारे में होना चाहिए, लेकिन रामगढ़ थोड़ा अच्छे से पढ़िएगा, ठीक है। कांग्रेस अधिवेशन वगैरह भी है यहाँ पे कुछ कुछ, तो रामगढ़ को थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। रामगढ़ से रिलेटेड और भी जो बात है ना उसको थोड़ा देख लीजिएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बीस में आते हैं, इसमें क्या है, झारखंड जो है वो दिग्विजय को किस नाम से सेलिब्रेट करता है? तो दिग्विजय जो है वो कर्णखंड से के नाम से सेलिब्रेट किया जाता है, कर्णखंड। तो दिग्विजय, कर्णखंड, भीम, ये सब नाम देख के भी आपको समझ में आ रहा होगा कि दिग्विजय किससे रिलेटेड है, तो ये महाभारत से रिलेटेड है, एक पर्व है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस में आ गए। हाँ, तो क्वेश्चन नंबर इक्कीस में आ गए, पहली महिला चीफ जस्टिस झारखंड हाई कोर्ट की या हाई कोर्ट झारखंड में, तो ये है ज्ञान सुधा मिश्रा जी, ठीक है। ये नाम आपको याद रखना होगा। हालांकि ये जब अच्छा वाला जो बुक सब रहता है ना उस पर चार्ट बना के आपको ये सब मिल ही जाएगा, लेकिन अगर आपको अभी तक नहीं पता था तो इसको नोट में लिख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर बाईस में आते हैं, सिंहभूम डिस्ट्रिक्ट को बाइफरकेट किया गया था, यानी विभाजन हुआ था उन्नीस सौ नब्बे में, उस समय ये क्या था, मतलब किस नाम से ये जाना जाता था, तो जिसको कि बाद में सिंहभूम ईस्ट बना दिया गया, तो उस समय इसको क्या बोला जाता था, धालभूम अनुमंडल, धालभूम सब डिवीजन, ठीक है। तो ये झारखंड का जो एडमिनिस्ट्रेटिव हिस्ट्री है या पॉलिटिकल हिस्ट्री आप बोल सकते हैं, उससे ये सवाल आया है, ठीक है। ऐसा नहीं बोलेंगे हम कि हाँ ये बहुत ईजी टाइप का सवाल था, लेकिन फिर भी एक स्टैंडर्ड ही है, बहुत उतना बहुत ज़्यादा हाई लेवल का नहीं। हाँ ये पेपर थोड़ा सा हाई लेवल की तरफ जा रहा है, ऐसा भी देख के लग रहा है। चलिए क्वेश्चन नंबर तेईस में देखते हैं, झारखंड में लगभग कितना परसेंट हेमाटाइट यानी कि आयरन ओर है, लौह अयस्क लगभग कितना है झारखंड, कितना परसेंट है पूरे इंडियन स्टेट में। क्वेश्चन को अच्छा से पढ़िएगा, सारे भारत के राज्यों में कितना प्रतिशत है, ये नहीं कि पूरे दुनिया में पूछ रहा है। अच्छा से हमेशा क्वेश्चन पढ़ने का हैबिट डालिए। तो अब देखिए थोड़ा सा भाई दिमाग लगाओ, ठीक है। यदि आपको तो आता है कि हाँ इसका आंसर सी है तेईस से छब्बीस, तो बहुत अच्छी बात है, बहुत बढ़िया। लेकिन अगर आपको एग्जाम में नहीं आता और ऐसा कोई सवाल आ गया तो इतना ध्यान रखो, अभी तक का लेक्चर अगर आप तो पूरा देखे होंगे तो इतना तो आपको समझ में आया होगा कि झारखंड में कोयला, आयरन यानी कि लौह अयस्क और कॉपर, ये भी बता देते हैं, ये बहुत ज़्यादा मात्रा में है, ठीक है, मतलब हम लोग टक्कर देते हैं इसमें। लेकिन तो बहुत ज़्यादा मात्रा में है तो कॉपर, आयरन और कोल अगर बहुत ज़्यादा है तो कब इतना ज़्यादा हो जाएगा कि पचहत्तर से अस्सी प्रतिशत खाली हम ही लोग के पास है, मतलब फिर छत्तीसगढ़ भी ना है जी, हाँ छत्तीसगढ़, बंगाल ये सब भी है, वहाँ भी थोड़ा बहुत होगा, तो इतना ज़्यादा हम लोग के पास होगा, ये प्रैक्टिकल नहीं है, इसको काट दीजिए। ऑप्शन नंबर ए बचा एक से दो परसेंट, ये भी बहुत कम है, इतना कम नहीं होगा, इतना ही कम में मतलब टाटा वगैरह आके इतना बड़ा बड़ा अपना फैक्ट्री लगा देगा यहाँ पे, तो ये भी प्रैक्टिकल बात नहीं है। तो ऑप्शन ए कट गया, ऑप्शन डी कट गया, बी और सी में आप गेस लीजिए, बी में चार से पाँच परसेंट भी बहुत कम आता है, तो सी में आप इसको आराम से ऑप्शन पे पहुंच सकते हैं। हालांकि ये सब चीज़ आपको रटा रटाया होना चाहिए, ठीक है, ये ऐसा नहीं कि इसमें भी आपको एलिमिनेशन लगाना पड़ा, लेकिन हम आपको एक सोचने का तरीका बता देते हैं कि एग्जाम में क्या है, ये सब सवाल छोड़ के नहीं आना मेरे भाई, समझे। ये सब सवाल छोड़ के आओगे ना तो ये वाला जो लोग है ना बहुत बुरी तरह से चबा जाएगा तुम लोग को, जानते हो, बहुत बड़का राक्षस होता है इन लोग, बच के रहना इन लोग से। चौबीस जो है ना, चलो चौबीस क्वेश्चन में देखते हैं, हाँ, तो बेसिकली क्या पूछ रहा है ना कि सरायकेला खरसावां यहाँ पे एक थर्मल पावर स्टेशन है, उसका नाम क्या है, तो उसका नाम है आधुनिक power and natural resources limited, ठीक है। जनरली जो आस पड़ोस का लोग होगा उसको पता होगा। तो यहाँ पे देखो फिर से क्या हुआ कि डिस्ट्रिक्ट वाइज जो प्रोफाइल है ना, हर डिस्ट्रिक्ट में इंपॉर्टेंट प्लेसेस, ज़रूरी स्थान, ये एक ज़रूरी टॉपिक है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये आएगा। तो झारखंड के जो ज़रूरी ज़रूरी प्लेसेस हैं इसका नोट्स बनाते रहो, टाइम टू टाइम इसको अपडेट करते रहें कि जिस भी मॉक टेस्ट में, जिस भी टेस्ट सीरीज में, जिस भी प्रीवियस ईयर में आपको कुछ नया तरह का जगह मिला जो आपके नोट्स में नहीं है, आपका कर्तव्य फर्ज क्या बनता है कि आप उसको इसमें डाल दीजिए, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर 25 देखो, बिहारी लकड़ा, ये नाम देख के या कुछ याद आ रहा है? नहीं याद आ रहा तो भाई पुराना दो लेक्चर तुम ठीक से नहीं देखे हो, अच्छे से देखो, दिमाग खोल के देखना था आपको। बिहारी लकड़ा जो है ना, ये नाम किसी ऑप्शन में आया था, याद करना, ठीक है, नहीं तो प्रीवियस लेक्चर जाके देखना। तो वहाँ हम क्या बोले थे आप लोगों को कि चारों जो ऑप्शन है ना, चारों ऑप्शन को खंगालिए। तो एक ऑप्शन बिहारी लकड़ा के नाम से था और उन्होंने एक कुड़ुख लैंग्वेज में लिटरेचर लिखा कुड़ुख दंडी के नाम से, बहुत फेमस राइटर हैं कुड़ुख वाले लैंग्वेज में, ठीक है। कुड़ुख वैसे एक भाषा है झारखंड का। तो ये कब लिखा गया था, तो देखो 1950 में लिखा गया था। अब ये क्वेश्चन आप जैसे ही देखेंगे आपके दिमाग में घंटी बजना चाहिए कि कुड़ुख तो केवल एक भाषा है, उसके साथ हो है, संथाली है, पंचपरगनिया, ऐसे बहुत सारे भाषाएं हैं। तो हर भाषा में एक दो आपका फ़र्ज बनेगा कि एक दो जो बड़े बड़े राइटर हुए हैं और उनका जो फेमस काम है और उन्होंने उस काम को कब किया, यानी कब लिखा था, ये सब आपको याद कर लेना है। क्योंकि झारखंड में लैंग्वेज और कल्चर, ये जो यहाँ के लोकल लोग हैं ना, इनको थोड़ा सा एज they सकता है, क्योंकि ये आप बेटर समझिएगा। ऐसे तो किताब इतना अच्छा अच्छा लिखा हुआ है कि बाहरी लोग भी समझ ही जाएंगे, लेकिन जनरल बात हम बता रहे हैं कि इसमें थोड़ा सा आप एज ले सकते हैं, तो इसको पढ़ लीजिएगा, बहुत ज़्यादा मुश्किल टॉपिक नहीं है, ठीक है। अब ये जो है सो हम लोग थोड़ा बचपन में पढ़ते थे, हम लोगों को बताया जाता था, लेकिन ऐसे आपको किताब में भी मिलेगा कि अगस्टस क्लीवलैंड, ठीक है, इसको किन्होंने अटैक किया था, ईस्ट इंडिया कंपनी की एडमिनिस्ट्रेटर थे और बहुत बुरी तरह से घायल कर दिए थे, तो तिलका मांझी जी किए थे। ये सब हम लोग वीर गाथाएं सुनते रहते हैं, तो ऐसे हालांकि आपको अच्छे बुक में भी मिल जाएगा। तो ये एक अच्छा क्वेश्चन था, बट ऐसा भी नहीं कि बहुत ज़्यादा ईजी था या बहुत ज़्यादा टफ था, थोड़ा ईजियर साइड में ही बोलेंगे, लोकल लोग के लिए थोड़ा ईजी है, तो तिलका मांझी यहाँ पे आंसर हो जाएंगे। तो उसके साथ आप क्या करेंगे, ये ए, ये ऑप्शन सी, ये ऑप्शन डी, इनके बारे में भी थोड़ा थोड़ा जानकारी लेंगे कि ये ऐसा क्या काम किए थे कि इस लिस्ट में, इस ऑप्शन में वो आए, ये भी कुछ बड़ा बड़ा काम किए होंगे, तो इनके बारे में भी जानकारी जुटाकर साइड में लिखिए। हर चीज़ हम आपको थाली में परोस कर नहीं दे सकते, अदरवाइज़ आपका दिमाग नहीं काम करेगा। तो थोड़ा सा अपने से भी कुछ काम कीजिए। अब यहाँ से रीजनिंग शुरू होता है। रीजनिंग बहुत ज़्यादा डिस्कस करने का मतलब नहीं है, ये एक सिंपल सा सवाल है। इसमें पूछ क्या रहा है कि इसमें कितना सारा, देखिए बहुत सारा आठ आ रहा होगा, देखिए एक यहाँ आठ है, एक यहाँ आठ है, आठ है, यहाँ आठ है, तो कैसा कैसा आठ है ना, जिसमें कि पहले उसका चार आया है, यहाँ पे चार आया है और यहाँ पे एक आया है, ऐसा किस कितना तरह का आठ है, तो आप गिनिएगा तो इसका आंसर आप पा सकते हैं, ठीक है। रीजनिंग बहुत ज़्यादा कोई टफ नहीं है, आराम से दिमाग लगा के कर सकते हैं। कोडिंग डिकोडिंग का सवाल है एक, इसको देखिए पॉज करके बनाइए। फिर यहाँ से है रिलेशनशिप वाला सवाल है कि ये दोनों नंबर में क्या रिलेशनशिप लगाएंगे कि तीसरा नंबर आ जाएगा, ये भी एक कॉमन सा सवाल है, एसएससी में भी आता है। फिर यहाँ पे एक, कहाँ गया जी, अरे लैपटॉप ऐसा टाइम पे हैंग होगा ना कि जिसका कोई हिसाब नहीं है। हाँ, हाँ ये देखिए यहाँ पे क्या है कि सीटिंग अरेंजमेंट का एक सवाल दे रहा है, तो सीटिंग अरेंजमेंट में कौन कैसे बैठता है इसके ऊपर सवाल है। पी क्यू आर एस जो है वो पत्ती खेल रहा है, ठीक है, पत्ती खेल रहा है। पी और क्यू जो है वो एक दूसरे को फेस कर रहा है, यानी एक दूसरे को देख रहा है। एस जो है वो उत्तर की तरफ है, यानी नॉर्थ के साइड है, और पी जो है वो वेस्ट के साइड है, ठीक है। ऐसे बढ़ाएंगे नॉर्थ साउथ ईस्ट और वेस्ट, ठीक है। पी और क्यू एक तरफ को देख रहा है, एस जो है वो नॉर्थ की तरफ देख रहा है, यानी कि एस बना के ऐसे ऊपर एरो दे दीजिए। If P faces west, P जो है वो इधर है, पी जो है वो इधर फेस कर रहा है, तो पक्का क्यू किधर फेस कर रहा होगा, क्यू ऐसे ही देख रहा होगा ना, पी और क्यू एक दूसरे को देख रहा है, तो ऐसा है। देन हु फेसेस साउथ, तो पी ऊपर है, क्यू उधर है, एस उधर है, तो फिर जो बच गया तो यहाँ पे क्या होगा, पी क्यू आर, आर जो है वो इसका आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर इकतीस, यहाँ पे सिलॉग्स का फिर से सवाल आ गया, सिलोजिज्म का, गोला गोला बना के। पहला वाला मैं आपको डेमोन्स्ट्रेट कर दिया था, यहाँ फिर से नहीं करेंगे। इसमें सिंपल ट्रिक क्या होता है, ट्रिक क्या है, नॉर्मल तरीका है कि जो ऑप्शन दिया हुआ है उसको लिटरली मानिए कि जो है वो सही है, एकदम हंड्रेड परसेंट सही है, और उसके बाद गोला बना बना के ये सब बनता है, ठीक है। रीजनिंग उतना ज़्यादा सीरीज़ का एक सवाल है, सिंपल सवाल है, कोई बहुत टफ नहीं है। जो इसके बीच में गैप है, गैप देख देख के आप आंसर निकाल सकते हैं। हमारा फ़र्ज़ है कि हम मेन सवाल जो है उस तक आएँ। ऑड वन आउट का सवाल पूछ रहा है, इसमें से चारों में से कौन अलग है, तो मुर्गी अलग है, केचुआ, मेंढक और मगरमच्छ से मुर्गी अलग है। कैसे है ये भी आपको हम नहीं बताएंगे, ये तो आपको पता होना चाहिए। चलिए अब यहाँ से शुरू होता है, हाँ साइंस का सवाल शुरू होता है। क्वेश्चन नंबर सैंतीस में साइंस का सवाल है, सबसे बड़ी मानव शरीर की ग्रंथि, ठीक है, largest gland in the human body. तो ये हम लोग क्या जानते हैं, लीवर होता है, लेकिन सिर्फ इतना जानने से हमारा काम नहीं चलेगा। हम ये भी जानेंगे कि पिट्यूटरी जो ग्लैंड है ना, ये जो ग्लैंड है या ये जो ग्रंथि है, ये कौन सा हार्मोन निकालती है। तो ये जो हार्मोन निकालती है इसको हम बोलते हैं ग्रोथ हार्मोन, एक पहला, और दूसरा थायराइड सिमुलेटिंग स्टिमुलेटिंग हार्मोन, ठीक है, टी एस एच, ये भी निकालती है। एड्रेनल, ये जो ग्लैंड है, ये जो ग्रंथि है, इससे क्या निकलता है, इससे एड्रेनलिन निकलता है, ठीक है, ये भी आएगा, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट। सी जो लीवर है, लीवर से क्या निकलता है, insulin like growth factor I G F, ये निकलता है इससे। और हाइपोथैलेमस से क्या निकलता है, इससे आपको निकलेगा थायरोट्रोपिन रिलीजिंग हाइड्रो हार्मोन, अरे टी आर एच, जवान लड़खड़ा रहा है आज, तो ये होगा टी आर एच, ठीक है। टेस्ट सीरीज फिर से याद दिला देंगे, नीचे लिंक जो है वो पहले कमेंट में मिल जाएगा, वहाँ से जा करके आप ले सकते हैं। और हाँ, पहला टेस्ट फ्री है बाबू, पहला टेस्ट एक बार ही मौका मिलेगा, लेकिन जाके बना के देख लो, क्वालिटी वगैरह चेक कर लो। चलो क्वेश्चन नंबर अड़तीस में आते हैं। सबसे कड़ा सब्सटेंस क्या है पूरे मानव के शरीर में, सबसे कड़ा चीज़ क्या है? तो जो सबसे कड़ा चीज़ है वो है टूथ इनेमल, यानी दांत की जो परत है वो सबसे कड़ी चीज़ है हमारे शरीर में, ठीक है। हालांकि किसी किसी लोग का जबान भी बहुत कड़ा होता है, लेकिन वैसा चीज़ नहीं यहाँ पे पूछा जा रहा है, यहाँ पे दूसरा चीज़ पूछ रहा था, ठीक है। तो ये टूथ इनेमल हो गया। उसके बाद जो सबसे सॉफ्ट चीज़ है ये भी जान लो, सबसे सॉफ्ट चीज़ है हमारे शरीर में वो क्या है, फैट टिश्यू, ठीक है, चर्बी की जो टिश्यू है ये सबसे सॉफ्ट चीज़ है हमारे शरीर में, ठीक है। सॉफ्ट है लेकिन दिक्कत बहुत कर देता है, पेट में जम गया ना बहुत मुश्किल से जाता है यार। खैर छोड़ो, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन में आते हैं। अरे बचवा वाला सवाल है जी, ये सब क्या है, स्कूल गए थे तो पता ही होगा, ठीक है। बूझो पहली वाला किताबों में लिखल था एनसीईआरटी में, रात को कहीं नहीं सोना चाहिए पेड़ के नीचे, कान पेड़ से निकलता है कार्बन डाइऑक्साइड रात को, इसलिए नहीं सोना चाहिए, बस ख़त्म बात, सिंपल सा सवाल है। तो इससे एक टॉपिक इंपॉर्टेंट हो गया, वो क्या है, फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस ये पढ़ लेना। क्वेश्चन नंबर चालीस में आते हैं। चालीस में क्या है, अब देखो चालीस, अरे हाँ देखो चालीस वाला सवाल आप देखो कि हर तीनों शिफ्ट हम करवाएं ना, तीनों में ये टॉपिक आया है, इंडिकेटर का टॉपिक। इसमें से पूछ रहा है कि कोई पदार्थ प्रकृति में अम्लीय है या क्षारीय है, यानी कि एसिडिक है या बेसिक है, ये जानने के लिए किसका इस्तेमाल करते हैं। तो एसिड बेस इंडिकेटर या सॉल्ट का, तो इंडिकेटर का यानी सूचक का हम इस्तेमाल करते हैं। तो इंडिकेटर बहुत ज़रूरी टॉपिक हो गया। फेनोप्थेलिन पे भी सवाल आ ही गया था और लिटमस पे भी सवाल आ ही गया था। तो तीन पेपर बनाए, तीनों में इंडिकेटर एक कांस्टेंट टॉपिक था, तो वेरी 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 इंपॉर्टेंट होगा। इसको भी भी आई लिख लो और इसको बढ़िया से पढ़ना। चार ठो जो कॉमन इंडिकेटर है वो हम यहाँ पे निकाल के लाए हैं आपके लिए। एक है लिटमस पेपर, इसमें क्या होता है, एसिड जो है वो ब्लू हो जाता है, यानी एसिड जो है वो ब्लू को रेड कर देता है, नीला को लाल कर देगा, और बेस जो है वो लाल को नीला करेगा, ये याद रखना, ठीक है, बहुत ज़रूरी है। फेनोप्थेलिन पिछले बार आया था, एसिड में जाइएगा तो कलरलेस हो जाएगा और बेस में जाएगा तो पिंक हो जाएगा, गुलाबी रंग का हो जाएगा। मिथाइल ऑरेंज जो है वो एसिड में रहेगा तो लाल रहेगा और बेस में रहेगा तो पीला रहेगा, ठीक है। और कैसा नाम है जी, ब्रोमोथाइ ब्रोमोथाइमॉल ब्लू, ठीक है, बी ब्लू, ऐसे करके बी ब्लू, इसको याद रखो। ये, ये पीला हो जाएगा एसिड में रहने पे और ब्लू जो होगा बेस में जाने पे ब्लू हो जाएगा। तो ये जो चार चीज़ है अपना नोट्स कॉपी में लिखो, बढ़िया से इसको याद कर लेना, समझे, क्योंकि इंडिकेटर बहुत ज़रूरी टॉपिक है। और भी कोई इंडिकेटर अगर आपको मिल रहा है तो वो भी आप इसमें ऐड करेंगे। क्वेश्चन नंबर इकतालीस में आते हैं। सबसे बाहर वाला जो एटम, मतलब एटम जो होता है उसके सबसे बाहर शेल में कितना इलेक्ट्रॉन होगा अगर वो पूरी तरह से स्टेबल है, तो ये क्या है, ऑक्टेट रूल, ऑक्टेट सिद्धांत, इसके ऊपर सवाल है। बाहर में अगर ऑक्टेट यानी आठ को पूरा हो जाएगा ना तो वो एटम स्टेबल हो जाता है। तो यही है आंसर की डी, यानी सरकारी नौकरी मिल गया ना तो स्टेबल हो गया, तो यही हो गया ऑक्टेट। चलिए क्वेश्चन नंबर बयालीस में आते हैं। क्वेश्चन नंबर बयालीस क्या है, total distance travelled by a car in तीन मिनट इस इतना किलोमीटर, तो एवरेज स्पीड कितना है। तो एवरेज स्पीड का सिंपल सा फॉर्मूला होता है, वो फॉर्मूला आपको लगा देना है। एवरेज स्पीड कितना होता है, total distance covered by total time taken, यानी टोटल जितना दूरी ये तय किया और जितना टाइम ये लिया उसको आपको सॉल्व करना है। सिंपल आप इसी क्वेश्चन में पुट करेंगे तो आपका आंसर बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा आ जाएगा। टोटल डिस्टेंस क्या है, थ्री पॉइंट सिक्स है, मिनट में आप टाइम नहीं लेंगे, टाइम लेंगे आप घंटा में। तो तीन मिनट को अगर घंटा में हम कन्वर्ट करेंगे तो ऊपर में आ जाएगा, इसको साठ से गुना भी करना पड़ेगा, ठीक है। और यहाँ से आप काटेंगे तो ये कितना आएगा, बारह आएगा, बारह छक बहत्तर, तो बहत्तर किलोमीटर पर आवर इसका आंसर हो गया। सिंपल सा सवाल है, बस एवरेज स्पीड का फॉर्मूला पता होना चाहिए। तो फॉर्मूला पे थोड़ा सा खेल रहा है, कॉमन कॉमन फॉर्मूला जो है एवरेज स्पीड का, फिर न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन वगैरह, ये सब सब आप देख लीजिएगा, ठीक है। वो एग्जाम में आने लायक सारा सवाल है। तैंतालीस नंबर थोड़ा सा अच्छा वाला सवाल है। सबसे पहले तो ये जिंक है, ये कैडमियम है और ये मरकरी है, ये याद रखिएगा, ये सब आएगा, ये सिंबल से भी सवाल आ सकता है। लेकिन यहाँ पे क्या पूछ रहा है, इसका जनरल फार्मूला। तो हम लोग तो रटते हैं कि हाँ ये डी ब्लॉक का एलिमेंट है तो डी वाला इन्वॉल्व होना चाहिए, लेकिन सब में ही डी आ गया, तो इसको गेस करना बड़ा मुश्किल था। अनटिल एंड अनलेस कि आपको याद नहीं है, ये वाला सवाल नहीं हो पाएगा। तो ये ऑप्शन सी इसका आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से जो एस ब्लॉक, पी ब्लॉक और डी ब्लॉक वाला जो जनरल फार्मूला होता है ना किसी भी कंपाउंड का, इस वे में ये आपको पढ़ना पड़ेगा। ये थोड़ा सा टफ हो गया, ये सवाल टफ है जनरली नॉन साइंस वाले लोग के लिए, लेकिन क्या कीजिएगा, कुछ क्वेश्चंस ऐसे आपको मिलेंगे। क्वेश्चन नंबर चवालीस, अब देखिए पिछला वाला टॉपिक सब आप अच्छा से देखे होंगे तो उसमें हम यूनिट के बारे में आपको बोले थे, और इनफैक्ट ये वाला तो क्वेश्चन हम एकदम मुंह जबानी बोले थे कि प्रेशर का यूनिट क्या है, पास्कल है। पिछला लेक्चर में ही हम आपको बताया था, तो पास्कल इसका आंसर हो जाएगा। तो उसके साथ साथ आप ये भी देख लीजिए कि जूल जो है वो जूल किसका यूनिट है, तो जूल जो है वो एनर्जी का या वर्क का, दोनों का यूनिट है, ठीक है। वोल्ट जो है वो क्या है, पोटेंशियल डिफरेंस का या पोटेंशियल का, इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का। और न्यूटन जो है वो किसका है, फोर्स का, फोर्स का या वेट का, दोनों का न्यूटन के है, ठीक है। तो ये सब आपको यूनिट जो है बेसिकली यूनिट सिम ऐसा यूनिट, ये सब आपको ध्यान में रखना पड़ेगा, इससे सवाल आ रहा है। हाइड्रोजन पेरोक्साइड जो है वो किस तरह से काम करता है, तो ऑक्सीडाइजिंग और रिड्यूसिंग दोनों एजेंट की तरह से काम करता है। सिंपल सा क्वेश्चन है, तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और रिड्यूसिंग एजेंट, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। यानी ऑक्सीकारक और उपाचयक, अपाचयक दोनों को आप अच्छे से देखेंगे, और भी जो इसका एग्जाम्पल है। क्वेश्चन नंबर छियालीस देखिए, अच्छा वाला सवाल है, हालांकि हम लोग पढ़ते हैं इसको बचपन में ही, लेकिन ज़्यादातर लोग को ये सब याद नहीं रहता, और यहाँ इस यहाँ पे हम नहीं आपको समझा पाएंगे। लेकिन तीन तरह का लीवर होता है, क्लास वन, क्लास टू और क्लास थ्री। ये स्कूल वाला क्लास नहीं है बाबू, ये तीन अलग अलग डिवीजन है। तो ये पूछ रहा है ना कि नट क्रैकर यानी कि सुपरिया जिसे तोड़ते हैं ना वो वाला, और व्हील बैरो, ठीक है, यानी कि पहिए का ठेला गाड़ी जो होता है ना, ठेला गाड़ी, वो किस चीज़ का उदाहरण है, तो वो क्लास टू लीवर का उदाहरण है, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए वन, टू और थ्री वाले का, और देख लीजिएगा, और भी अलग अलग एग्जाम्पल जो है वो थोड़ा सा नेट से या अपने किताब से जहाँ से भी आप पढ़ रहे हैं वहाँ से थोड़ा सा देख लीजिएगा। फिर से फुल फॉर्म से क्वेश्चन आया, एफ टी पी का फुल फॉर्म इस बार पूछ रहा है, तो file transfer file transfer protocol, ये इसका फुल फॉर्म होता है, ठीक है। इसके साथ साथ चार गो और चीज़ है, इसको फिर से देख लीजिएगा। एच टी टी पी इसमें फिर से आ गया है, तो इसको आप अच्छे से देख लीजिएगा। T C P I P ये इंपॉर्टेंट सवाल है, आई थिंक किसी में फिर से ये वाला क्वेश्चन आया हुआ था, तो यहाँ से आप देख लीजिएगा। एस एम टी पी इंपॉर्टेंट है, सिंपल मेल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल, ये किसके लिए इस्तेमाल होता है, S M T P email वगैरह भेजने के लिए यूज़ होता है, ठीक, ईमेल वह भेजता है इससे। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस जो है, डीसीएल कमांड, डीसीएल कमांड का इसमें से कौन सा एग्जाम्पल नहीं है। अब ये हो गया टफ, वेरी टफ, मतलब जो नॉर्मल बच्चा है उससे तो नहीं बनेगा, ठीक है, जिसका बैकग्राउंड है वो कर लेगा। तो ग्रांट और रिवोक इसका आंसर है कि इसमें से ग्रांट और रिवोक जो है वो डीसीएल का कमांड होता है, लेकिन नॉर्मल बच्चा के लिए टफ है तो इसको आप छोड़ सकते हैं। यदि आपको नहीं पता है, नहीं एकदम डेफिनेट पता है तो ये छोड़िएगा। और अभी यहाँ पे इस वीडियो के स्कोप से भी बाहर है कि हम आपको डीसीएल कमांड यहाँ पे पढ़ाएँ। क्वेश्चन नंबर 49 में आते हैं, लाइन कोडिंग स्कीम इसमें से क्या है। लाइन कोडिंग बेसिकली क्या होता है ना, एक तरीका होता है कि आप डेटा है, जानकारी है, इसको आप सिग्नल के माध्यम से, यानी कि मान लीजिए फाइबर केबल है, इसमें आप सिग्नल के माध्यम से इसमें भेजना चाहते हैं कि आगे कैसे बढ़ेगा, तो ये लाइन कोडिंग कहलाता है। लाइन कोडिंग का ये सारा का सारा जो है वो एक एक स्कीम है, यानी यूनिपोलर, बाईपोलर, पोलर, ये सारा स्कीम है, तो इसको थोड़ा सा याद कीजिएगा। Again tough question. Question number 50, exit control loop कौन सा है। अब देखिए जो प्रोग्रामिंग वाला है, थोड़ा भी कोडिंग पढ़ा है इलेवन ट्वेल्थ टेंथ में, कभी भी स्कूल में कॉलेज में, उसके लिए ये सवाल है हलवा, ठीक है, उसके लिए एकदम हलवा है। लेकिन जो नहीं पढ़ा है उसके लिए पत्थर है, बड़ी मुश्किल है। तो ये क्वेश्चन भी जो पढ़ें अगर तो आपको पता होगा कि डू वाइल जो लूप है वो एग्जिट कंट्रोल लूप का एग्जाम्पल होता है, तो ये आपको पता होगा, इजीली आप कर सकते हैं। लेकिन जो नहीं पढ़ा है अब उसको हम कैसे समझाएं, मतलब ये बेसिक वाला चीज़ है, प्रोग्रामिंग का मतलब फंडामेंटल कॉन्सेप्ट में है, तो ये जिसको नहीं आता वो इसको छोड़ना होगा आपको, सीधा सीधी बात है। या तो रट के पढ़ के कैसे भी आप गए हैं, और थोड़ा बहुत आपको रट्टा भी मारना पड़ सकता है, ठीक है, तो रट्टा ही मारिए। और ठीक है, ये वाला लेक्चर को थोड़ा सा पॉइंट टू पॉइंट रखे हैं, इधर उधर का बात कम किए हैं, क्योंकि चाहते थे कि वीडियो लंबा ना हो और ज़्यादा से ज़्यादा आपको इन्फॉर्मेशन भी इसके अंदर दिया जा सके, ठीक है। पीडीएफ जो है वो आपको हमारे मोबाइल ऐप पे मिलेगा, टेलीग्राम वेलीग्राम कुछ नहीं, ठीक है। सीधा जाइए मोबाइल ऐप में जाइए, वहाँ ई बुक सेक्शन में आराम से आपको मिलेगा, एक जगह पे ऑर्गेनाइज्ड है सब कुछ वहाँ पे मिल जाएगा। मोबाइल ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा, बहुत सारा अलग अलग फ्री चीज़ भी है उसमें, सेक्शनल मॉक वगैरह है, सेक्शनल टेस्ट आप लगा सकते हैं, साथ में हमारा टेस्ट सीरीज़ तो है ही, तो टेस्ट सीरीज़ ले लीजिएगा। 10 सितंबर से प्राइस बढ़ रहा है, फिर से बता देते हैं, सॉल्यूशंस वगैरह हर चीज़ इसमें इंक्लूडेड है। और किस तरह के लेक्चर्स चाहिए बताइएगा। आ, पेपर जो है एक और हमारे पास आया है, तो उस पेपर के बारे में थोड़ा सा बताइएगा, क्योंकि उसमें जो है ना डेट नहीं दिया हुआ है और मार्केट में वो सर्कुलेट ही हो रहा है, बहुत सारे लोग ने उसके ऊपर ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है, तो फिर से उसका एक्सप्लेन करने का मुझे नहीं लगता कि कोई फ़ायदा है, लेकिन अगर आप लोग बोलेंगे तो उसको भी लेके आ जाएंगे। अदरवाइज़ चाह रहे हैं कि आप कुछ और मतलब अच्छा लेवल का भी कंप्यूटर का एमसीक्यू करवाने का मेरा मन है, तो आप लोग बोलिएगा कि आपको कैसा लग रहा है वो आइडिया कि कंप्यूटर का एमसीक्यू होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, या फिर कुछ और अगर आपको लगता है कि हाँ वो करवा दीजिए ज़्यादा फ्रूटफुल होगा, ठीक है। ऐसा कुछ बोलिए जो आपको लगता है कि नहीं मार्केट में बाकी लोग नहीं कर रहे हैं, हमको नहीं मिल पा रहा है पर ज़रूरत है, तो वो हमको बोलिए, तो कोशिश करेंगे कि हम लोग आपको प्रोवाइड कर दें, ठीक है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक दबा सकते हैं, लाइक करने का पैसा नहीं लगता लेकिन हमारा मनोबल बढ़ जाता है, और ऐसे हमको पैसा मिलता भी नहीं है लाइक करने का, ये भी <laughs> ध्यान रखिएगा। बहुत लोग को ये भी लगता है कि जितना लाइक करेंगे उतना इसको पैसा मिल जाएगा, नहीं नहीं, पैसा वैसा कुछ नहीं मिलता है, समझे, फ्री में है टोटल। तो लाइक दबा दीजिएगा और वीडियो को शेयर भी कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। मेरा नाम है ऋषिकेश, जय हिंद।